Hello viewers, welcome to another video. In this video we will discuss Jinnah and Dow mdcat past paper MCQs of 2007 chemistry portion. आज की वीडियो में 2007 Chemistry portion को डिस्कस करेंगे। बजाते जो हमारी पिछली वीडियोस थी हमने डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स के डिफरेंट डिफरेंट पोर्शन डिस्कस कर लिए हैं ताकि आप सबकी प्रैक्टिस में आसानी हो जाए। जब तक टेस्ट नज़दीक आएगा तब तक हम जो है ना पास पेपर की सीरीज़ को कंप्लीट करते चले जाएंगे। ओके जी, तो चलते हैं आप आज के अपने फर्स्ट एमसीक्यूज़ के जानिब। देखें 2007 बहुत पिछला ईयर है ना, तो बहुत सारे ईयर्स के जो पास पेपर हैं वो ब्लर मिल रहे हैं। 2007 का मिला तो है लेकिन ये भी बहुत ब्लर ही है, लेकिन मैं पढ़ने की फुल ट्राई करूँगी ताकि आपको समझ में आ जाए बातें और प्रैक्टिस हो जाए। क्लियर? तो if n is equal to 4 and L is equal to 3 it represent, ये कौन से ऑर्बिट की बात कर रहा है? ये ऑर्बिट की बात कर रहा है एफ ऑर्बिट की। क्लियर? अगर यहाँ पे होता n is equal to 3 L is equal to 2 तो ये रिप्रेजेंट करता डी ऑर्बिट। तो इन सारे ऑर्बिट्स को स्टडी करना। क्लियर? इससे एमसीक्यू बन सकता है। ओके, हो गई बातें। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा ना आपके पास वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद यहाँ पे एक रिएक्शन है two N O plus O two slash two N O two. ये कौन से ऑर्डर की बात कर रहा है, कौन सा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है? देखें रिएक्टेंट को देखें और उसके बाद आप उसकी काउंटिंग करें मोल्स की, तो आपको पता चल जाएगा ये थर्ड ऑर्डर रिएक्शन है। मतलब टू एन ओ है तो टू वो ऑक्सीजन का एक मोल होगा तो वो एक, तो ये कितने ऑर्डर रिएक्शन हुआ? ये हुआ थर्ड ऑर्डर रिएक्शन। तो इस हिसाब से ये option is correct. Which of the following has the highest degree of polarity in the molecules? किसके पास सबसे ज़्यादा हाईएस्ट डिग्री ऑफ पोलरिटी है? वो होती है हाइड्रोजन फ्लोराइड के पास, क्योंकि उसका इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू भी ज़्यादा होता है। कितना होता है? 4.0। हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पावर रखता है ना, तो इस हिसाब से पोलरिटी भी इसके पास ज़्यादा होगी। तो इस हिसाब से जो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपके पास वो बनेगा option number D, hydrogen fluoride. Okay, हो गई बातें। चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड के जानिब। आ गई हमारे पास next slide. If the contact process for the preparation of H2SO4 catalyst used, contact process जो होता है उसमें सल्फ्यूरिक एसिड या उसकी प्रेपरेशन होती है, तो उसमें कौन सा कैटलिस्ट हम यूज़ करते हैं? उस पर हम यूज़ करते हैं कैटलिस्ट वेनेडियम पेंटाऑक्साइड, जिसको हम बोल सकते हैं V two O five. Clear? Vanadium pentaoxide या V two N O five, V two O five में हम यूज़ करते हैं। वो हो गया हमारा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K belongs to, ये जो चारों विटामिन है ना, बुक में पॉइंट लिखी हुई है, ये फैट सॉल्यूबल विटामिन हैं। इस हिसाब से हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हुआ।
The variable oxidation state of transition metals is due to. Variable किस वजह से होती है? इस वजह से होती है क्योंकि उस पे, उसके पास आउटर एस भी इन्वॉल्व होता है और इनर डी भी इन्वॉल्व होता है, लेकिन पार्शली, इसलिए उनके पास क्या होती है? Variable oxidation state in transition metals. Okay हो गया। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपके पास वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की जानिब। ठीक है जी, ये थोड़ी सी विजुलाइज ज़्यादा है। उसके बाद क्या है, when benzene is nitrated, concentrated nitric acid and sulphuric acid react intermediate which attack the benzene ring, which of the following represent this intermediate. अच्छा, जो भी रिएक्शंस है ना सल्फोनिक एसिड वाले, नाइट्रिक एसिड वाले, इन सबको गौर से पढ़ना। इसमें कौन सा इंटरमीडिएट यूज़ किया जाता है नाइट्राइड में या कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड में यूज़ किया जाता है N O two plus intermediate is the source of intermediate N O two positive is used. Clear? तो उस हिसाब से जो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा option number D. Which of the following particles would on losing an electron have half filled set of p orbital? देखिए half filled set of p orbital किस तरह से बनेगा? एन नेगेटिव से। जब आप एन सेवन होता है ना, तो जब उसमें से एक निकाल देंगे आप तो हाफ फिल्ड पी ऑर्बिटल उसके पास आ जाता है। सो एन नेगेटिव वाला जो है हमारे पास करेक्ट ऑप्शन बनेगा। तो करेक्ट ऑप्शन एन नेगेटिव कहाँ पे है? हमारा सी ऑप्शन, वो करेक्ट बनेगा। ओके, तो ये हाफ फिल्ड वाली सीरीज भी देख लेना। क्लियर। उसके बाद isopentane and neopentane are the example of. देखिए ये थोड़ा सा समझना, तो आइसोपेंटेन के पास भी होते हैं पांच कार्बन एटम, नियोपेंटेन के पास भी होते हैं पांच कार्बन एटम, लेकिन आइसोपेंटेन के पास होती है only a single branch chain और नियोपेंटेन के पास होती है टू और more than two branch chain. तो दोनों आएंगी चेन आइसोमर्स में, लेकिन दोनों की ब्रांचेस अलग होंगी, लिहाजा दोनों के कार्बन एटम्स भी सेम होते हैं। तो कौन सा करेक्ट हुआ? C option is correct. Next question आ गया हमारे पास, the bond energy of H two molecule is. ये एक थ्योरेटिकल सा क्वेश्चन है, बॉन्ड एनर्जी पूछ रहा है किसकी, एच टू मॉलिक्यूल की, तो वो होती है one zero four kilo calorie per mole inverse. ठीक है जी, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपके पास वो बनेगा ऑप्शन नंबर सी। हेलो, अच्छा next, which pair of the gases have same ratio of diffusion at S T P. अच्छा देखें कौन क्या पूछ रहा है, ratio of same rate of diffusion. तो क्या होता है, जिसका मास, मॉलिक्यूलर मास सेम होगा ना, उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन भी सेम होगा। C O two carbon dioxide का क्या होता है forty four, C three H eight का भी क्या होगा फोर्टी फोर। जब आप मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे दोनों का तो फोर्टी फोर, फोर्टी फोर दोनों का सेम आएगा, तो सेम रेट ऑफ डिफ्यूजन भी हुआ ना दोनों का at S T P. C is correct option.
नेक्स्ट एमसीक्यू आ गया हमारे पास। बिलर हैं थोड़े, सॉरी, लेकिन क्या करें, इससे बेहतर और कोई भी स्लाइड नहीं मिल रही थी। Viscosity of liquids depends upon, viscosity liquids की किस चीज़ पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे, बिल्कुल सही बात है। साइज ऑफ मॉलिक्यूल बिल्कुल, शेप पर भी डिपेंड करती है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस पे डिपेंड करती है। तो विस्कोसिटी लिक्विड की ऑल ऑफ दीज जो है ना करेक्ट ऑप्शन बन गया हमारे पास। ये सब चीज़ों पे डिपेंडेंट होती है। ओके जी, ये क्वेश्चन भी हमारा क्लियर हो गया, ई इज करेक्ट ऑप्शन। उसके बाद the formula of plaster of Paris, ये तो बिल्कुल सिंपल सादा सा है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये इस तरह के फॉर्मूले ना याद कर लें, ब्लीचिंग पाउडर का या एसिटिक एसिड का, प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ये याद कर लें, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद dehydration of ethanol is present of H two S four at higher temperature, the formation of. अच्छा देखिए, जब भी हम डिहाइड्रेशन करवाते हैं ना इथेनॉल की सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंट में, तो उससे हमें मिलता है इथीन। क्या मिलता है? इथीन। लेकिन टेम्परेचर को ध्यान में रखना, हायर टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे प्रोडक्ट चेंज हो जाएगा, हायर टेम्परेचर पे हमें इथीन मिलता है जब हम डिहाइड्रेशन करवाते हैं इथेनॉल की in the presence of sulphuric acid. C is correct option. Hybridization between C C atoms of C two H two ethyne, उसकी जो हाइब्रिडाइजेशन होती है वो एस पी एस पी होती है। अगर हम इथेन की बात करें तो उसकी एस पी थ्री होती है और इथीन की बात करें तो एस पी टू होती है, लेकिन यहाँ पे इथाइन की बात कर रहे हैं तो S P S P hybridization हो जाएगी। तो इस हिसाब से हमारा जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा, which is S P and S P, the hybridization between C C atoms in C two H two which is ethyne is. Okay जी, उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट एमसीक्यू आ गया। ये एक रिएक्शन है, उसमें सल्फ्यूरिक एसिड का यूज़ करा जा रहा है कि in this reaction of sulphuric acid is use. देखिए जब भी सल्फ्यूरिक एसिड को यूज़ करेंगे ना आप, याद रखें ये कांस्टेंट चीज़ बन जाए आपके माइंड में कि वो डिहाइड्रेटिंग एजेंट ही होता है। सल्फ्यूरिक एसिड एक गुड डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। तो इस हिसाब से जो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा ए। नेक्स्ट एमसीक्यू आ गया हमारे पास। हेलो, अच्छा तो हमारे पास यहाँ पे एक स्ट्रक्चर आ गया है। किसका स्ट्रक्चर है? आइसोपेंटेन का। इसका क्या पूछ रहा है? आईयूपैक नेम पूछ रहा है। तो इसका जो आईयूपैक नेम बनेगा ना वो बनेगा टू मिथाइल प्रोपेन, क्योंकि टू की पोजीशन पे आपका एक मिथाइल ग्रुप अटैच है और कार्बन नंबर कितने हैं? तीन, तो इसलिए हमने प्रोपेन करार दे दिया है इसको। तो इस करेक्ट ऑप्शन। आईयूपैक नेम ध्यान से सोचना और समझना और इनको प्रैक्टिस करना, क्वेश्चन आ जाते हैं। यहाँ पे कंपाउंड है जिसको हम बोलते हैं aspartic acid. What is its common name? Common name क्या होगा इसका? एसिडिक ग्रुप अटैच है इसलिए हमने एसिडिक इसको अमाइनो एसिड करार दिया। अमाइनो एसिड इसलिए क्योंकि एन एच टू ग्रुप ऊपर इसके लगा हुआ है, तो इस हिसाब से हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हुआ।
अच्छा जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास। Tollens test is used for the identification of aldehyde and it's characterized by. ये कैरेक्टराइज किया जाता है अपीयरेंस ऑफ मिरर, लेकिन कौन सा मिरर? वो होता है silver mirror. Appearance of silver mirror होता तब भी करेक्ट था, अपीयरेंस ऑफ मिरर है तब भी करेक्ट है। टोलिन्स रिएजेंट या टोलिन्स टेस्ट इसलिए ही यूज किया जाता है to identification of aldehyde and characterize by appearance of silver mirror test. So B. So हमारे पास नेक्स्ट एमसीक्यू आ गया। The order of reactivity of carbonium ion from S N one view point is. देखिए क्या पूछ रहा है, कार्बोनियम आयन की, लेकिन एस एन वन के हिसाब से क्या होगी reactivity? Tertiary is more reactive than secondary than primary, लेकिन S N one. So C is correct option. The solution of log A upon B, तो देखिए ये सिलेबस में से कट ऑफ कर दिया है, इसको छोड़ दें, लेकिन इसका करेक्ट ऑप्शन बी है, इसको देखें, बाकी इसको मेमोराइज करने की आपको नीड भी नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन अब नहीं आते। So B is correct option. Protein are gigant polymers of polypeptide chains, they are linked by. देखिए प्रोटीन की जब भी आप लिंकेज की बात करेंगे ना तो उनकी लिंकेज होती है पेप्टाइड लिंकेज। पेप्टाइड लिंकेज होती है किसकी? प्रोटीन की। हमेशा प्रोटीन्स की पेप्टाइड लिंकेज होती है। तो इस हिसाब से जो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा ना वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। केमिस्ट्री में भी ये क्वेश्चन आया है और बायो में भी आता है ये क्वेश्चन प्रोटीन की लिंकेज वाला। C is correct option. Next MCQ, PV is equal to N R T is invalid for. Valid होती है आइडियल गैसेस के लिए और इनवैलिड होती है रियल गैसेस के लिए। तो कॉन्सेप्ट जनरेट कीजिएगा अपना, ऐसा नहीं है कि इनवैलिड करके हैं आइडियल गैसेस के लिए। इनवैलिड होती है रियल गैसेस के लिए और वैलिड होती है आइडियल गैसेस के लिए। जनरल गैस इक्वेशन, ये PV is equal to N R T general gas equation है ना, so is correct option. Ethyl orange is often used as, ये किस तरह से यूज़ किया जाता है? ये लास्ट चैप्टर में पॉइंट लिखी हुई है कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस है, इस तरह की पॉइंट्स याद करने ये आते हैं questions. Please correct option. Next the reaction, ये जो रिएक्शन दिया गया है C L two plus two E negative two C L is, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको क्या ही एक्सप्लेन करना चाहिए। ये एक रिडक्शन रिएक्शन है और देखिए ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन पर थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। So C is correct option. 80 grams of N A O H there are, इसके पास कितने नंबर ऑफ मोल्स होंगे?
मोल्स टू होंगे, किस तरह से होंगे? वो होंगे two moles mass upon molar mass. Mass कितना दिया गया है? अस्सी ग्राम, मतलब eighty gram. Eighty divide by forty is equal to two. Okay जी, उसके बाद अल्फा रेजेस या जो हमारे पास होते हैं X raises, alpha raises are, ये कौन से होते हैं? ये पॉजिटिव चार्ज हीलियम न्यूक्लियाई होते हैं। So D is correct option. उसके बाद नेक्स्ट एमसीक्यू आ गया हमारे पास। In the oxidation number of all the elements in free state. अगर आपने मेरी पूरी वीडियोस देखी होंगी ना तो मैं यकीन के साथ ये कह सकती हूँ कि जिन्ना के पास पेपर्स में ये तीसरी बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। तीसरी बार मैंने ये सॉल्व करवाया है क्वेश्चन, तो मोस्ट रिपीटेड जो क्वेश्चन है ना ये ये है। फ्री स्टेट में जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है ना एलिमेंट्स की वो होती है zero. So C is correct option. तो ऐसे रिपीट क्वेश्चंस आते हैं, जितनी हो सके ना जिन्ना के पास पेपर की प्रैक्टिस करें, जितनी हो सके पॉसिबल जितनी है ना करते जाए करते जाए। Aqua regia is used as solvent for gold and silver. It is mixture of HNO3 and HCl. The ratio is, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, वन रेशो थ्री, कंफ्यूज नहीं होना, थ्री रेशो वन मत करके आना, one ratio three is the correct option. So B is correct option. Okay जी, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। जितनी हो सके आप प्रैक्टिस करें जिन्ना के पास पेपर्स की। मैं कोशिश करूँगी कि डेली बेसिस पे एक ना एक वीडियो अपलोड की जाए जिन्ना के पास पेपर्स की। तो ये थी हमारी आज की video. If you like this video please like, share and subscribe this channel. तो thank you for watching this video.